रोड। क्या नाम है आपका?
साहिल।
शाहिल, ये एक्सीडेंट आपके सामने हुआ था?
हाँ सर, मेरे सामने हुआ था ये।
कैसे एक्सीडेंट हुआ था?
ऐसा था ये साठ सत्तर की स्पीड पर गाड़ी ला रहा था।
हम्म।
ट्रक ला था जाने की।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Ek Sandesh पर। मैं राहुल लोधी एक ऐसी घटना के बारे में आपको बताऊंगा जिसके इच्छुक आप सभी होंगे। जी हाँ, मैं एक ऐसी घटना के बारे में आपको जानकारी दूंगा, एक एक पहलू के बारे में बताऊंगा कि आखिरकार उस दिन हुआ क्या था। तो साथियों, दिनांक 18 दिसंबर 2023, दिन सोमवार, समय था पाँच बजकर तीस मिनट और लगभग पाँच बजे के आसपास का वो समय। कोई घर जा रहा था तो कोई घर के लिए आ रहा था, कोई मजदूर काम पे से जा रहा था, अपना जो लंच बॉक्स होता है उसे बांध कर ले जा रहा था, बाइक से जा रहा था, कोई अपनी फैमिली से मिलने के लिए अपने गांव जा रहा था। ई रिक्शा होते हैं, कोई उसमें बैठा था, कोई बाइक से जा रहा था। जैसे नॉर्मली रोड पर वाहन चलते हैं उसी प्रकार से वहाँ भी वही वाहन चल रहे थे। साथियों, एक ऐसी घटना इतने ही बीच में घट जाती है कि जिसका अनुमान लगाना बहुत ही मुश्किल था। एक ट्रक साढ़े पाँच बजे के आसपास बहुत ही तेज रफ्तार में आता है। बहुत से लोग होते हैं, ट्रक के ड्राइवर्स होते हैं, जो भीड़ को देखकर ट्रक की स्पीड को स्लो कर लेते हैं, लेकिन लोग भौचक के जब रह गए, लोग असमंजस में जब पड़ गए, जब उस ट्रक ड्राइवर ने ना तो उसकी स्पीड को कम किया और ना ही रोका। मेन चौराहा था जिसको हम महादेव चौराहे के नाम से जानते हैं, उस चौराहे पर इतनी बड़ी घटना का घट जाना अपने आप में ही एक बहुत बड़ा सवाल खड़ा करता है कि आखिरकार ऐसी घटनाएं क्यों घट जाती हैं। तो साथियों, हम उस घटना के बारे में आपको बताएं, जैसे ही वो ट्रक नहीं रुका और सीधे के सीधे बिल्कुल ही लगभग जब हमने वहाँ के चश्मदीदों से बात की तो उसकी स्पीड 80 से 100 के बीच में बता रहे थे। बता रहे थे कि भीड़ चल रही थी, रिक्शा ई रिक्शा वाले चल रहे थे, लेकिन उसने बिल्कुल भी किसी का खौफ नहीं था, ना किसी का डर समझा और उसने सब पर ही गाड़ी चला दी। यानी कि ट्रक से सभी बाइक सवार को और जो ई रिक्शा में सवार थे उनको रौंद दिया। रौंदने के बाद जब स्पीड नहीं थमती है तो वो और आगे तक जाता है, लगभग एक किलोमीटर तक सभी को रौंदते हुए चला जाता है। बाद में उसे डर लगता है तो वो ट्रक को एक जगह रोककर भागने लगता है। इतने में ही पुलिस भी उसी चौराहे पर खड़ी होती है और पुलिस उसको पकड़ लेती है। थोड़ी बहुत पिटाई भी उसकी जनता लगा देती है। फिर हम महादेव चौराहे पर आते हैं तो देखते हैं कि किसी के ठेले की प्याज कहीं पड़ी है, किसी के ठेले का सेब कहीं पड़ा है, क्योंकि पौष इलाका है, मेन चौराहा है, तो वहाँ पर ठेले वाले अपने सामान बेचते हैं। और ऑन the spot ही दो लोगों की मृत्यु हो जाती है। लगभग पंद्रह लोग घायल होते हैं। अब तो आंकड़े भी आ चुके हैं। पंद्रह लोग घायल हुए थे, जिसमें कि दो की ऑन स्पॉट ही मौत हो गई थी और तेरह लोग गंभीर रूप से घायल थे, जिन्हें कि प्राइमरी फर्स्ट एड देकर उन्हें हायर सेंटर बुलंदशहर के लिए रेफर कर दिया था। साथियों, जब हमने ग्राउंड पर जाकर रिपोर्टिंग की तो हमने वहाँ भी देखा कि खून के चिथड़े पड़े हुए थे। यदि हम इस पर नहीं दिखा सकते कि किस प्रकार से जो हत्याएं हुई थीं, जो ट्रक के द्वारा रौंद दिए गए थे, यदि हम उनको देखें तो आप पर खाना तक नहीं खाया जाएगा, शायद आप देख पाएँ, क्योंकि वो कुछ अलग ही दृश्य था। तो साथियों, जब पूरी जांच हुई, ट्रक का ड्राइवर पकड़ा गया, ट्रक के ड्राइवर से पूछताछ हुई तो बाद में पता ये चला कि वो नशे में बहुत धुत था, नशे की हालत में था और वो Dibai के पास के ही गांव गोसमी का रहने वाला था। ये एक अखबार के माध्यम से मैं आपको बता रहा हूँ, एक अखबार में छपा है, गोसमी का था। Dibai से लगभग दो तीन किलोमीटर की दूरी पर वो गांव है और उसने ही पंद्रह लोगों को रौंद दिया। साथियों, अब बात आती है कि इस घटना का जिम्मेदार कौन है। इस घटना का जिम्मेदार स्वयं व्यक्ति ही है और साथ में प्रशासन भी है। अभी-अभी Dibai में नए एसएचओ आए थे, उन्होंने पहले ही चेतावनी दे दी थी कि अपने जो ठेला वगैरह हैं या ई रिक्शा हैं, इन्हें साइड में लगा लो, जिससे कि कोई नुकसान ना हो, कोई हानि ना हो। बाद में ऐसी अप्रिय घटना घट जाती है तो यह सोचने पर मजबूर करती है कि आखिरकार इसका जिम्मेदार कौन। हम लोग अक्सर पुलिस की चेतावनी को नॉर्मल ले लेते हैं, हम कुछ नहीं मानते ना कुछ समझते, बाद में घटना घट जाती है तो केवल माथा पीटते रहते हैं।
जितने भी पौष इलाके हैं, यदि वहाँ पर ठेले या कुछ अन्य चीज़ें जैसे ई रिक्शा हो गए या टेम्पो वगैरह हो गए, ऑटो वगैरह हो गए, यदि वो साइड में लग जाएं तो कहीं ना कहीं बहुत सी घटनाओं से बचा जा सकता है। सोमवार जैसी घटना नहीं घट सकती यदि हम अपने आप में सुधार ले आएँ। हमने बहुत सी जगह देखा है कि भीड़ में ही लोग ठेले वगैरह लगा लेते हैं, जिससे कि कहीं ना कहीं उनको भी हानि होती है। फिर पुलिस प्रशासन जो है डंडे से उन्हें हड़काता है, फिर वो ही उल्टा फिर से उल्टा सीधा बोलते हैं। तो साथियों, कहीं ना कहीं आपकी भी ये जिम्मेदारी बनती है कि आपको कैसे अपना ध्यान रखना है, सावधानी पूर्वक रहना है और मेन हाईवे पर तो कृपया करके बचा ही जाए, क्योंकि उससे कहीं ना कहीं आपको हानि हो सकती है यदि आप लापरवाही बरतते हैं। तो साथियों, ये थी पूरी जो गांव के लोग थे, मैंने बताया था कि ई रिक्शा में सवार थे, कोई कहीं का था। जो मृतक थे वो दोनों मौसेरे भाई थे, एक गालिमपुर का रहने वाला था तो एक अतरौली के मेमड़ी का रहने वाला था। और साथियों, ज़्यादातर उन घायलों में देवी नगला के, जो कि अनूपशहर रोड पर पड़ता है, और साथियों जो लोग थे, मैंने आपको पहले ही बताया था अनूपशहर रोड पर एक गांव पड़ता है देवी नगला, कुछ लोग वहाँ के थे, ज़्यादातर लोग वहाँ के थे, और साथ ही चौड़ेरा के भी वहाँ वहाँ पर लोग थे जो कुचले गए थे। लेकिन अच्छा ये हुआ कि जो मरने वालों की संख्या थी उसमें कोई बढ़ोतरी नहीं हुई। तेरह लोग घायल थे जो कि अब सही हैं, उनकी जो स्थिति है इस समय गंभीर से निकलकर सामान्य में पहुंच चुके हैं। तो साथियों, ऐसी घटना जब घटती है तो पूरा का पूरा शहर दहशत में आ जाता है। हमने अगले दिन भी देखा कि वहाँ पर बिल्कुल सुनसान पड़ा हुआ था वो जगह, ना तो वहाँ कोई चलने वाला था ना कुछ, दहशत में आ जाते हैं। तो ये सावधानियाँ हमें बरतनी चाहिए। ना तो हमें नेशनल हाईवे की पास में ठेले लगाने चाहिए, ना हमें जब भी हम रोड पर गुजरें तो दोनों तरफ देख के गुजरें कि कहीं कहीं से कोई तेज वाहन तो नहीं आ रहा। साथ ही हमें जो रोड के नियम हैं, जो यातायात के नियम हैं, उनका पालन करना चाहिए। और एक अपील अपने चैनल के माध्यम से ये करूंगा कि जब भी घर से बाहर निकलें तो हेलमेट ज़रूर पहन कर निकलें। मैं राहुल लोधी आपसे विदा लेता हूं। जय हिंद।